जै कटलर प्रसिद ओलम्पिया जीतने के लिए आपको एक गंभीर प्रतिवधिता बनानी होगी इसे चार बार जीतने के लिए आपको कुछ और ही होना चाहिए जै कटलर एक अमेरिकी पेशेवर बॉडि बिल्डर है जिन्होंने ऐसा किया है वो फिटनस उद्योग में एक उचा कद रखते हैं दुनिया में सबसे प्रभावशाली प्रतियोगिताओं में से एक और नौर्ड क्लासिक जिसमें जै कटलर को लगातार तीन वर्षों 2002, 2003 और 2004 के लिए ताज पहनाया गया था ध्यान रखें बहुत सी प्रतियोगिताओं में से केवल ये कुछ प्रतियोगिताएं हैं जिनें उन्होंने जीता था वो बॉडि बिल्डिंग के खेल में सबसे ज्यादा भैचाने जाने वाले चेहरों में से एक है और कई लोगों के लिए एक प्रभाव के रूप में काम करते हैं उन्होंने 11 साल के उम्र में अपने परिवार के एक तंक्रीट व्यवसाय में काम करना शुरू किया और वो तब तक खेल में सक्रीय नहीं थे जब तक कि वे हाई स्कूल में नहीं आए परिवारिक व्यवसाय में अच्छे रुकम बनाने के अलावा उन्होंने शुरुवाती उम्र में नर्टिक्ता के महत्तो कुछ सीखा और उसका उप्योग अपनी सफलता के लिए किया उन्होंने अपने आकार और गतिक के कारण हाई स्कूल में फुटबॉल में उत्कृष्टता हासिल की लेकिन ये महसूस किया कि फुटबॉल उनका खेल नहीं है उन्हें वजन उठाने का जुनून था और उसे देख कर प्यार करता था कि उसके शरीर ने वजन प्रशिक्षन को कैसे जवाब दिया 18 साल के उम्र में जैक कटलर ने वार्सेस्टर मेरी लैंड में गोल्ड के जिम में प्रविश किया और दुनिया में सबसे अच्छे बॉडी बिल्डर बनने का निर्णाय लिया कई प्रत्योगिताओं के बाद उन्होंने 1993 में पिशोर नागिकों में प्रविश किया और उनके वजन के वर्व को जीता 1993 साल भी था कि जैने आपराधिक न्याय की डिगरी के साथ सनातक किया लेकिन वो बॉडी बिल्डिंग को ही अपना जुनून मानता था और उसके बजाए करियर का पीछा किया 1996 में उन्होंने अपना प्रोकार्ड प्राप्त किया और आधनिक बॉडी बिल्डिंग के पिता कहलाने वाले जो वीडर के साथ एक अनुबंध पर अस्ताक्षर किये यही वो वर्ष था जो युवा जैक कटलर के लिए अपनी जवह में सब कुछ ठीक होना शुरू हो गया था और सब कुछ बेहतर होता जा रहा था आज के लिए जैक कटलर बॉडी बिल्डिंग में एक प्रथ्ख्यात विशेशक्य है और एक महान व्यवसाई व्यक्ति अपने महान नैतिकता के कारे के कारण उसमें खेर, व्यवसाई, जीवन में वो सब कुछ हासिल किया था और वो हमेशा एक धर्थी से जुड़े व्यक्ति रहे जैसा कि वे हमेशां सही थे फिटनेस के उद्योग में ज्यादे व्यक्ति नहीं है जो दूसरों को प्रेड़ना देते हैं जैसे की जै कटलर, जै कटलर, उधार, अपने आपको उन लोगों के आसपास रखें जो आपकी तुलना में बड़े सपने रखते हैं अपने लक्षों को उन्चा रखें और तब तक ना रुखें जब तर आप वहाँ पहुँच नहीं जाते सुहे अनुषासन के बिना सभलता और संभव है यह वीडियो देखने के लिए आपका भन्यवाद इस वीडियो को पसंद करें, शेयर करें और कमेνट करें हमारे चैनल के और वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें भन्यवाद